बहराईच फिंसा मामले में बड़ी खबर मिल रही है संभावित बुल्डोसर एक्षन में रोक लगा दी गई है हाई कोट की लखनव बैंच से रोक लगी है 23 मकानों को तीन दिन का समय मिला था प्रशासन ने तीन दिन का नोटिस फिदिया था और बहराईच फिंसा के 23 घरों को नोटिस दिया गया है तो इस ऑक्टूबर को केस की सुनवाई हुगी तो एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बहराईच मामले से जुड़ी हुई बहराईच फिंसा मामले से जुड़ा हुआ एक बड़ा अपडेट मिल रहा है संभावत बोल्डोसर एक्षन पार रोक लगा दी गई है हाई कोट की लखनव बैंच ने रोक लगाई है और 23 मक को तीन दिन का समय मिला था जादर जानकारी के साथ में रिशब मने तिरपाथी जुड़ गया है रिशब मने फिलहाल हाई कोट रोक लगा दी है क्या अपडेट मिल पा रही है कब तक ये रोक लगाई गई है देखे अब तीन दिन बाद इस मामले में अगले सुनवाई भी होगी और जस्टिस एर मसूदी की बेंच में ये याचिका पड़ी हुई थी जो तैइस परिवार थे जिनको वहाँ पर नोटिस दिया गया था जो निरमार थे उसको निरमार को अवयद बताया गया था और इसे लिए उनको अवयद बताते हुए तोडने का नोटिस दिया गया था जो पीरित पक्स की और से वकील कोर्ट में बेच हुए थे उनकी और से कहा गया था कि बहराई से मोबाइल नेटवर्क बंच चल रहा था वहाँ पुलिस लगी थी और विक्तिम्स हैं जो तमाम हैं जिनको घर खोड़ के भागना पड़ा है वहां से वह अपना जीवन वैद है या अवैद है तो उनको समय जरूर देना चाहिए जिसके बाद जस्किस ए आर मसूदी साहब की जो बेंच है उन्होंने पंदरा दिन का पूरा समय दिया है कि सब लोग अपना जो रिप्लाई है वो उसमें फाइल कर दें सरकार की और से भी आ जाए रिप्लाई पी जानकारी देने के लिए बहुत शुक्रे आरश्व भणी आपका